Hey guys, welcome to PM Paathshaala. Guys आज हम लेकर आए हैं vision आईएएस की मंथली मैगजीन current affairs की मई 2024 की, जिसमें गाइस ऑलरेडी हम अपने पाँच टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं। आज हम environment का शॉर्ट करने जा रहे हैं जो हमने कल कंप्लीट नहीं किया था। तो जो लोग भी चैनल पर नए हैं वो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और पूरे ही डेढ़ साल की प्लेलिस्ट को vision आईएएस की बहुत अच्छे मैनर में प्लेलिस्ट के अंदर तैयार किया गया है, आप उसको सुन सकते हैं और अपना टाइम भी बचा सकते हैं। आज हम अपना सबसे पहला टॉपिक में देखेंगे Venezuela may be the first nation to lose all its glaciers. Actually guys कुछ ऐसी रिपोर्ट से पता चला है कि venezuela एक ऐसी कंट्री बनने वाली है जो कि साउथ अमेरिकन कंट्री है, सिचुएटेड है। ये कंट्री एक ऐसी कंट्री होने वाली है जो अपने सारे के सारे ग्लेशियर्स को खो देगी। तो गाइस एक बहुत बड़ी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो कि बहुत ही एक क्वेश्चन कर रही है कि क्या लाइक कैसे बच सकते हैं ये लोग। तो देखो साउथ अमेरिकन कंट्री है, बहुत अच्छा नेचुरल अट्रैक्शन है यहाँ पर, कैरेबियन कोस्ट के पास ही venezuela कंट्री है, आर्किपेलागो, इसका कैपिटल कैराकस है, अगर आपने शायद कभी अगर पढ़ा हो तो इसका कैपिटल है कैराकस है। वेनेजुएलन बोलीवर चलता है, ऑफिशियल लैंग्वेज इनकी स्पेनिश है। तो like it is very much famous for इसके ऑयल्स के लिए, कोल, आयरन और बॉक्साइट और गोल्ड के लिए venezuela जाना जाता है। और अच्छे खासी लाइक कंट्री है venezuela। लेकिन सोचो यहाँ पर एक प्रेसिडेंशियल रिपब्लिक कंट्री है और यहाँ पर ऐसी खबर आ रही है कि venezuela को ऐसा हो सकता है आने वाले समय में ग्लेशियर्स इसके सारे ही ख़त्म हो जाए और ये पहला ऐसा नेशन बन जाए। तो कहा जा रहा है अकॉर्डिंग टू ICCI यानी international cryosphere climate initiative, Humboldt जो है ना venezuela का लास्ट स्टैंडिंग ग्लेशियर है एंडीज में, ये धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, सिकुड़ता जा रहा है। ठीक है, मतलब ऐसा देखा जा रहा है कि यहाँ पर ना अब ये ग्लेशियर की कैटेगरी में भी नहीं आता, इतना ज़्यादा ये श्रंक हो चुका है इसका साइज़। अब जो ICCI है ना, एक तरह का ना ये नेटवर्क है, एक्सपर्ट और रिसर्च यहाँ बैठते हैं कोलैबोरेट करके गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, और यहाँ पे ना ये चर्चा चलती है कि अर्थ के क्रायोस्फेयर को कैसे प्रिजर्व किया जाए। अब क्रायोस्फेयर क्या होता है? क्रायोस्फेयर वो लैंड होता है जहाँ पर स्नो और आइस पूरी तरह कवर्ड होती हैं, ऐसा रीजन जहाँ ग्लेशियर्स हैं, आइस कैप्स हैं, पर्माफ्रॉस्ट है, सी आइस है, उस रीजन को हम क्रायोस्फेयर कहते हैं। अब ग्लेशियर क्या है? तो ग्लेशियर कुछ नहीं है, बिल्कुल एक बेसिकली एक तरह का ना एक्यूमुलेशन है आइस और स्नो का।
That slowly flows over land के ऊपर फ्लो करता है। अब चक्कर पता है क्या हो रहा है, ग्लेशियर्स बहुत फास्ट रेट में मेल्ट करते जा रहे हैं क्योंकि बहुत ग्लोबल वार्मिंग है और ओशन का जो वाटर है वो वार्म अप होता जा रहा है। अब जो भी अल्पाइन है, हिंदुकुश हिमालयाज है, आइस शीट है एंटार्क्टिका की, इस पर बहुत गंदा इम्पैक्ट पड़ रहा है कि आप समझ नहीं पाओगे कि इस कदर। फिर ना इसी सब चीज़ों का असर ना क्या हो रहा है, क्या ना नासा की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सी लेवल इतना राइज कर चुका है कि जितने भी ग्लेशियर्स और आइस है ना, आइस शीट है, वो मेल्ट करती जा रही है। मतलब ग्लोबल सी लेवल वो rise by more than sixty metres से सोचो इतना ज़्यादा राइज कर गया है। कोस्टल इरोजन बहुत हो रहा है, स्टॉर्म सर्ज बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। इस चक्कर में समस्या क्या आ रही है कि बायोडाइवर्सिटी का भी लॉस हो रहा है। कहना जो वेलोरस है वो अपने होमलैंड्स खोते जा रहे हैं स्पीशी। पोलर बियर्स जो होते हैं वो land spending more time on land, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट और हो रहा है इंसानों और बियर्स के बीच में। अब डिज़ास्टर भी कम नहीं आ रहे हैं, खूब फ्रिक्वेंसी में आ रहे हैं। ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट हिमालयन जैसे रीजन्स में बहुत बढ़ गया है। अब कह रहा है इन सब चक्करों में पता है क्या समस्या आ गई, कह रहा पानी की जो अवेलेबिलिटी रिवर में होती थी वो ख़त्म होती जा रही है, कम होती जा रही है। इकोनॉमिक एक्टिविटी जो करते थे, फिशिंग करते थे, नेविगेशन करते थे, उस पर बहुत गंदा असर आने वाले समय में पड़ने वाला है। तो कह रहा है कि देखो ओवरऑल कंडीशन कितनी ज़्यादा ख़राब है और venezuela ऐसी पहली कंट्री बनने वाली है जो सारे ग्लेशियर्स अपने खो देगी। नाउ अब ना कुछ ऐसा भी स्टेप्स लिए गए हैं ग्लोबल लेवल पर कि ग्लेशियर्स को बचाया कैसे जाए। तो उसके लिए ना Hindukush Himalayan monitoring and programme assessment चलाया गया है, जो कि international centre for integrated mountain development वालों ने चलाया है। यूनेस्को ना वर्ल्ड का ग्लेशियर मॉनिटरिंग सर्विसेज भी है। अब ना 2025 एक ऐसा ईयर बन जाएगा, हमने डिक्लेयर कर दिया है कि 2025 को एक ऐसा ईयर बनाएँगे जिसमें इंटरनेशनल ईयर होगा वो globe glacier preservation by the United Nations. ठीक है, तो ये 2025 की थीम होगी, इस पूरे साल हमें इस पे काम करना होगा। इंडिया की तरफ से भी इंडिया ने क्या करा है, नेशनल मिशन बना रखा है सस्टेनिंग हिमालयन इकोसिस्टम के लिए। तो वो 2008 में ही बेसिकली ये एनपीसीसी का ही पार्ट है। और उसके बाद हमने ना एक रिसर्च स्टेशन बनाया है हिमांश नाम से, चंद्र बेसिन में, हिमाचल प्रदेश 2016 में हमने वो इसीलिए बनाया था ताकि हम ग्लेशियर्स को बचा सकें। ठीक है, तो दोनों बातों का आपको पता होना चाहिए। Now move to the next topic, that is climate change can weaken monetary policy transmission RBI. RBI का कहना है कि climate change का असर इतना गंदा है कि जो भी हम मॉनेटरी पॉलिसी में ट्रांसमिट भी करना चाहें ना तो वो भी नहीं कर पा रहे हैं। कहना कैसे, देखो मॉनेटरी पॉलिसी का एक सीधा सा मतलब होता है कि आरबीआई इसको बनाती है, सप्लाई ऑफ मनी को इकॉनमी में एडजस्ट करती है।
तो इसमें क्या आरबीआई का मॉनेटरी पॉलिसी बनाने का एक ही मतलब उनका ऑब्जेक्टिव यही होता है कि इन्फ्लेशन को कैसे कम किया जाए और आउटपुट को कैसे स्टेबलाइज किया जाए। इन दोनों कॉम्बिनेशन के लिए आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी तैयार करती है। लेकिन climate change की वजह से मॉनेटरी पॉलिसी पे बहुत डायरेक्ट इम्पैक्ट ये आ रहा है कि इसकी वजह से एडवर्स वेदर होते हैं। अब आप देखो एक्सट्रीम विंटर्स होती है, एक्सट्रीम समर्स होती है, एक्सट्रीम में फ्लड आ रही है, रेनफॉल हो रहा है, कहीं ड्रॉट पड़ रहा है, तो उससे डायरेक्ट असर हमारे एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन पे पड़ता है, हमारी ग्लोबल सप्लाई चेन पे पड़ता है। ठीक है, अब इसका impact natural rate of interest पे भी कैसे पड़ेगा? कह रहा देखो जब टेम्परेचर राइज करेगा, इंक्रीज करेगा और ऐसा भी देखा जाएगा कि एक्सट्रीम वेदर इवेंट हो रहे हैं, तो उससे प्रोडक्टिविटी डेफिनेटली ज़ीरो लोअर होती चली जाएगी। तो नेचुरल रेट ऑफ इंटरेस्ट जो था, real short term interest rate जो था, जो कंसिस्टेंट रहता था आउटपुट के साथ, उसकी उसके पोटेंशियल के साथ and stable rate of inflation के साथ, वो नहीं हो पाएगा क्योंकि उस पर इम्पैक्ट पड़ जाएगा। फिर उसके बाद एक ऐसा एलिमेंट मॉनेटरी पॉलिसी में जो अकोमोडेटिव, नेचुरल रिस्ट्रिक्टिव हम स्टांस लेते थे, जिससे हमारा मॉनेटरी पॉलिसी हमारी एक डिफाइन हो पाती थी, वो भी नहीं हो पाएगी अब। अकोमोडेशन भी इतना मुश्किल हो जाएगा। फिर फाइनेंशियल हेल्थ पर हमारा डायरेक्ट असर पड़ेगा ऐसे कि जितने भी बैंक्स हैं, जितने भी फाइनेंशियल आपके इंस्टीट्यूशंस हैं, उनकी जो एसेट्स की वैल्यूज़ हैं, जो इंडिविजुअल की इकोनॉमिक एक्सपेक्टेशंस हैं, वो उस पर सवाल है अभी कि कैसे वो फुलफिल करेंगे। तो वे फॉरवर्ड में बोला जा रहा है कि हमारे लिए अब ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता जा रहा है कि हम ना ग्रीन टेक्सोनॉमी को अडॉप्ट करें। ये एक ऐसा फ्रेमवर्क है जिसमें ना आप क्रेडेंशियल की सस्टेनेबिलिटी और पॉसिबल चीज़ों को रैंक कर लेते हो इकोनॉमिक एक्टिविटी को। फिर सेकंड काम आप क्या कर लोगे, क्लाइमेट रिस्क को मॉनिटर करोगे, जो भी इसमें इनकॉर्पोरेट करोगे और मॉनिटरी फ्रेमवर्क तैयार करोगे। अब ये क्या कह रहा है कि steps taken for transition to green economy के बारे में हम देखते हैं। तो सबसे पहला काम क्या करना है, सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड्स जो अनाउंस किए गए थे 2022-23 के बजट में कि हम ऐसे प्रोजेक्ट्स को फंड करेंगे और एक्सेलरेट करेंगे और हम बेसिकली लो कार्बन इकॉनमी की तरफ बढ़ेंगे। ठीक है, ये काम करना अब आपके लिए ज़रूरी होता जा रहा है। सेकंड, जितने भी आपके फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं उनको बोलो भाई अब फ्यूचर ग्रीन गवर्नमेंट सिक्योरिटी में पैसा लगाएँ, उनको ये समझानी पड़ेगी ये बात। फिर तीसरा काम आप करो कि जो तुम एफ डी आई लेते हो ना आप, आप सोलर एनर्जी वाले रूट पर ऑटोमेटिक हंड्रेड परसेंट एफ डी आई कर दो वहाँ पर, ताकि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पैसा वगैरह आता रहे और आप ऐसे सोलर एनर्जी वाले प्रोजेक्ट्स को अलाउ कर पाओ। चौथा काम आप ये कर सकते हो कि ग्रीन क्लाइमेट फंड को आप क्या करो, low emission and climate resilient development path पे लगाओ, ताकि जितने भी प्रोजेक्ट वाटर से रिलेटेड, क्लीन एनर्जी से रिलेटेड बने तो उनमें ग्रीन क्लाइमेट फंड लगेगा, तो उससे इन पे पैसे आते रहेंगे और हमारा टारगेट भी ये बना रहेगा कि हमें लो इमिशन करना है। ये सब आपको अपना आपकी ज़रूरत बन चुकी है, आपकी इकॉनमी की ज़रूरत बन चुकी है करना। Next is next topic is new collective quantified goal on climate finance.
देखो जो भी पार्टीज़ है ना, U N F triple C जो है, उसने नए सबमिशन दिए हैं फॉर एन सी क्यू जी, यानी new collective quantified goal on climate finance under Paris agreement, ठीक है। अब ये क्या करता है, ये ना 2000 आपके सी ओ पी ट्वेंटी वन में ही किया गया था और इसको सेट करना है पोस्ट 2025 नए गोल्स के साथ, ऐसा कुछ बनाया गया है। अब 2009 में क्या होता था, इनकी ये कोशिश थी कि जितनी भी U N F triple C की पार्टीज़ हैं वो 100 बिलियन डॉलर हर साल लगाएंगे, ठीक है। सब्सिक्वेंटली इसको एक्सटेंड भी करा गया 2025 तक ताकि टारगेट अचीव हो पाए। अब देखो न्यू कलेक्टिव क्वांटिफाइड जो गोल है ना क्लाइमेट फाइनेंस के लिए, उसका सारा काम पता है क्या है, शॉर्ट कमिंग्स ढूंढना कि पता है क्या, क्योंकि कंट्रीज क्या कहते हैं कि भाई हमारे पास ना ग्रीन एनर्जीज के लिए या ग्रीन चीज़ों में ट्रांसमिट होने के लिए इतना पैसा नहीं है, हम चाहते हैं कि जो भी क्वालिफाइड क्वांटिफाइड टारगेट्स हैं उसको फुलफिल करने के लिए हम फंडिंग को अपनी सुधारें, हम सूटेबल मॉडलिटीज़ पे काम करें और डीपर लेवल ऑफ अकाउंटेबिलिटी पे भी हमें काम करना पड़ेगा। लेकिन क्या होता है, जब भी इसको करने की बारी आती है, 100 बिलियन डॉलर्स पैसा मोबिलाइज करने की बारी आती है, तो डिस्ट्रीब्यूशनल इम्बैलेंस हो जाता है। कहना 2011 से 2020 के बीच में 80% जो क्लाइमेट फाइनेंस था वो ओ ई सी डी कंट्रीज़ पे फोकस था, एशिया पैसिफिक रीजन्स पे था, तो जिससे कि सिग्निफिकेंट जोग्राफिकल कॉन्सेंट्रेशन रिवील हुआ कि देखो फंड्स कहाँ कहाँ इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ओवर एम्फेसिस हम बहुत ज़्यादा किस पे करते हैं, फाइनेंसिंग ऑफ मिटिगेशन पर। ये नहीं कि हम पहले से ही चीज़ें करें ना, अडेप्ट क्यों नहीं कर लेते हम कि क्लाइमेट फाइनेंसिंग का हमारा एक हमारा एक रोज़ का एक ये डेली रूटीन का ये टास्क हो चुका है, ये करने की कोशिश ही नहीं करते हम। फिर नेचर ऑफ क्लाइमेट फाइनेंस का नियरली 94% जो एग्जिस्टिंग क्लाइमेट इन्वेस्टमेंट है वो आपके डेट और इक्विटी से आ रहा है, कह रहे हैं और उसका क्या तरीका होगा। फिर पेरिस एग्रीमेंट जब आपका हुआ था 2015 में, आपने क्लाइमेट फाइनेंस पे इतनी ज़बरदस्त बात की थी, कह रहा आर्टिकल 9 याद है आपको, उन्होंने डेवलप कंट्रीज़ के लिए साफ तौर पे कहा था कि वो फाइनेंशियल रिसोर्सेज से असिस्टेंस देंगे हमारे डेवलपिंग कंट्री पार्टीज़ को, चाहे मिटिगेशन हो अडेप्टेशन हो, दोनों में हेल्प करेंगे। अभी सिर्फ आप पैसा कहाँ लगा रहे हो, मिटिगेशन पे, वो भी बहुत ज़्यादा लगाते हो, अडेप्टेशन पे भी तो लगाओ, वो बहुत ज़रूरी है। तो that is what is it is required, जो आपको करना है वो आपको इमीडिएटली उस पर एक्शंस लेने पड़ेंगे, इमीडिएटली उस पर डिसीजंस लेने पड़ेंगे। नेक्स्ट टॉपिक आपका आता है carbon removals and carbon farmings regulation in European Union. देखो ये बहुत ज़रूरी है, carbon removals and carbon farming वाली बात जो है it is very much required. What is this, ये समझते हैं हम। देखो बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है कि देखो यूरोपियन पार्लियामेंट ने और यूरोपियन काउंसिल ने रिसेंटली ना एक प्रोविजनल अग्रीमेंट बनाया और इन्होंने कहा कि ईयू ना अब ऐसी पहली कंट्री बनने जा रहा है जिसमें कार्बन रिमूवल सर्टिफिकेशन फ्रेमवर्क बनेगा, जिससे कि लोगों में जो भी लोग हमारे साथ काम करें तो वो इनोवेटिव एक तो हो जाएं, ऐसी टेक्नोलॉजी बनाए जिसमें कार्बन रिमूव कर दिया जाए और कार्बन फार्मिंग करनी है अब हमें, तो क्वालिटी स्टैंडर्ड वगैरह उस पर कैसे कह रहे हैं हम ना बिल्कुल खिलाफ हैं ग्रीन वॉशिंग, तो हम होने भी नहीं देंगे कहीं पर भी।
अब ग्रीन वॉशिंग क्या होती है? ग्रीन वॉशिंग एक ऐसी टर्म है जहाँ पे कंपनीज बेवकूफ़ बनाती हैं। क्या करती हैं? फॉल्स और मिसलीडिंग तरीके से प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को सस्टेनेबल दिखाती हैं और रियलिटी में वो ऐसे होते नहीं हैं। तो ग्रीन वॉशिंग का तो बिल्कुल ही ख़त्म कर रहे हैं। फिर यहाँ पर ये टर्म यूज़ कर रहे हैं कि कार्बन फार्मिंग कैसे करेंगे यूरोपियन यूनियन नेशंस जो होंगे, तो कह रहे हैं हम ऐसे करेंगे, हम ना रीजनरेटिव प्रैक्टिसेस करेंगे एग्रीकल्चर को इम्प्रूव करने के लिए, इकोसिस्टम को रिस्टोर करने के लिए, कॉम्बैट करने के लिए climate change को। और इसके लिए ना हम कुछ कॉमन मेथड्स को अपनाएंगे, जैसे एग्रो फॉरेस्ट्री करेंगे, कंजर्वेशन फार्मिंग करेंगे, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट करेंगे, रिन्यूएबल एनर्जीज का इस्तेमाल करेंगे, ये सारी चीज़ें करेंगे। अब इसका पोटेंशियल बेनिफिट ये होगा कि कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन, यानी स्टडीज़ ने बताया कि जो एग्रीकल्चरल सॉइल्स होती है ना, ये तीन से आठ billion ton of carbon dioxide equivalent को एब्जॉर्ब करती है। सोचो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन करना कितना इंपॉर्टेंट है। इससे क्या होगा, फिजिबल आप एमिशन रिडक्शन को कितना कर पाओगे। फिर फार्मर की इनकम भी बढ़ा सकते हो आप, एडिशनल इनकम एनवायरमेंटल सर्विसेज में प्रोवाइड करके। लेकिन इसमें चैलेंज पता है क्या है, पॉलिसी सपोर्ट इतना नहीं है, रिसोर्सेज की कमी है सस्टेनेबल लैंड मैनेजमेंट को करने में। तो यहाँ पर ये कुछ की इनिशिएटिव बता रहा है जो हमारे कार्बन फार्मिंग को फैसिलिटेट करते हैं। ग्लोबल लेवल पे क्या कर रहे हैं, फोर पर इंडियन इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है और एक वर्ल्ड बैंक सपोर्टेड इनिशिएटिव है, केनिया एग्रीकल्चरल कार्बन प्रोजेक्ट है। ये सारे के सारे कार्बन फार्मिंग के लिए काम कर रहे हैं। है ना, इंडिया ने भी अपने पूरा, इंडिया भी देखो, इंडिया भी नेशनल मिशन सस्टेनेबल एग्रीकल्चर इसीलिए चला रहा है कि वो क्या कर रहा है, वो अपने क्रॉप को डाइवर्सिफाई कर रहा है, अपने कार्बन ट्रेडिंग को प्रमोट कर रहा है। हमने कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग स्कीम इसीलिए चलाई मिनिस्ट्री ऑफ पावर द्वारा, ताकि हम ना अपने कार्बन क्रेडिट्स को ऑब्लिगेटेड एंटिटीज से बचा सकें। तो बेसिकली जितने भी है ना, हम ये सब भी काम हम शुरू कर रहे हैं, तो देखो उससे पैसा भी मिलेगा, इससे लोग इनकरेज भी होंगे कंपनीज की, ठीक है अब कार्बन एमिशन हम कम करेंगे, सर्टिफिकेशन मिलेगा, जिसकी कंपनी को ज़रूरत होगी कार्बन ट्रेड करने की, हम उसको भी कर सकते हैं। तो कितना गवर्नमेंट भी यहाँ सब्सिडी देगी, वहाँ पर हम बेचेंगे तो उससे भी हमारा पैसा आएगा कार्बन ट्रेडिंग वगैरह करेंगे तो। तो हम अल्टीमेटली विन विन सिचुएशन ज़रूर हमें क्रिएट करनी ही चाहिए। Now move to the next topic, that is direct air capture and storage plant. ये क्या है? देखो वर्ल्ड का largest direct air capture and storage plant Mammoth started operation in Iceland. Iceland में इन्होंने काम करना शुरू कर दिया है। अब ये क्या होता है, देखो ये सेकंड कमर्शियल बेसिकली ये आपका है मामला। अब मैमोथ क्या होता है, एक एनिमल होता है बेसिकली, आपने शायद इसको कभी देखा हो, एलिफेंटाइड जीनस से ही निकल कर गाइस आया है, अगर आपने कभी नोटिस करा हो तो। ये ना आपका सेकंड कमर्शियल ऐसा लेकर आया facility Swiss companies Climeworks with much larger than its predecessor Orca से भी ज़्यादा ये बड़ा सा है। अब ये टेक्नोलॉजी बेसिकली समझो पहले क्या है, डी ए सी प्लस एस जो टेक्नोलॉजी है वो क्या है, ये ना कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल टेक्नोलॉजी है। ये क्या करती है, कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर से डायरेक्टली लेती है किसी भी लोकेशन से, और ये कार्बन कैप्चर से अलग है, ये भी बात समझना। इसमें क्या होता है, इसमें जनरली आप ना carried out a point of emissions को आप रोकते हो। तो सी ओ टू क्या है, permanently stored deep geological formation है और ये वेरियस एप्लीकेशंस में यूज़ होती है।
अब डायरेक्ट एयर कैप्चर कैसे करते हो आप? तो डायरेक्ट एयर कैप्चर करने का तरीका समझो। देखो हवा जो चल रही है, आपने पंखा चला रखा है, ठीक है, फैन ड्रॉ करता है एयर में, समझते ही हो आप, हवा से पंखा चल रहा है। अब यहाँ पर क्या होगा, सी ओ टू भी रिलीज हो रही है फ्री एयर के अंदर अंदर, यहाँ पर ये फिल्टर करेगा, यहीं पर ही पंखे के अंदर ही कुछ ऐसा चीज़ें डाला कि पंखा फिल्टर करेगा अंदर से। Filter is heated to release the, filter को हीट करा जाएगा ताकि ये कैप्चर्ड सी ओ टू को क्या करे, रिलीज कर दे, और रिलीज सी ओ टू को फ्री एयर में भेज देगा। ये ये ऐसे करेगा डायरेक्ट एयर को कैप्चर। तो सी डी आर जो बेसिकली है, इसमें क्या होता है, एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटी है बेसिकली। सी डी आर क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल क्या है, refers to the anthropogenic activity that remove C O two from atmosphere, ताकि आप एक अच्छे जियोलॉजिकल अपना एक अच्छा रिजर्वायर क्रिएट कर लो। तो आईपीसीसी की सिक्स रिपोर्ट आई थी, उसमें कहा था कि देखो सीडीआर नेसेसरी एलिमेंट है, अगर हम नेट जीरो कार्बन डाइऑक्साइड और ग्रीन हाउस इमिशन से बचना चाहते हैं तो उसके लिए हमें करना पड़ेगा। क्या ना, सीडीआर टेक्नोलॉजीज़ के फॉर्म में कुछ और भी काम हम कर सकते हैं। हम अफॉरेस्टेशन करें, हम पेड़ उगाएं, या जहाँ पर नहीं है पेड़ या जहाँ पर थे भी उसको रिफॉरेस्ट करें, ठीक है, मतलब फिक्स करें कि एटमॉस्फेरिक कार्बन बायोमास सॉइल का ये सब करें, वेदरिंग को इन्हांस करें, ओशन बेस्ड सीडीआर पे काम करें, बायो एनर्जी पे काम करें। लेकिन चैलेंज भी आएगा बीच में, देखो ऐसा नहीं कि चैलेंज नहीं आएगा, एनर्जी नीड्स कॉस्ट हमारे को बहुत पैसा लगेगा, एयर पोल्यूशन हो सकता है माइनिंग वाइनिंग करने से, लैंड एंड वाटर डिमांड और ओशन एसिडिफिकेशन को आप रोक नहीं पाओगे उस टाइम, ये सब चीज़ें आएंगी, लेकिन इसको टैकल करते हुए आपको निकलना पड़ेगा। फिर नेक्स्ट टॉपिक आता है कीलिंग कर्व। अब देखो कीलिंग नाम ना एक डॉक्टर चार्ल्स डेविड कीलिंग थे, उनके नाम से आया है। है क्या ये? ये बेसिकली आपका क्या करता है, ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड के कॉन्सेंट्रेशन जो है ना, ग्लोबल, पहले बता रहा है कि ग्लोबल एवरेज कॉन्सेंट्रेशन जो कार्बन डाइऑक्साइड का मार्च 2024 में बहुत ज़्यादा था। तो कीलिंग कर्व ने उसे बताया कि भाई लार्ज स्पाइक निकल कर आई है, बहुत ज़्यादा, लार्जेस्ट एवर रिकॉर्डेड लीप है, बहुत ज़्यादा इसका रिकॉर्ड देखा गया है। अब कीलिंग कर्व करता पता है क्या है, ये ना एटमॉस्फेयर का जितना भी कार्बन डाइऑक्साइड है उसको रिकॉर्ड करता है from Mauna Loa observatory since 1958 से काम कर रहा है। मोना लो ऑब्जर्वेटरी एक स्टेशन है जो कि ना एलिमेंट ऑफ एटमॉस्फेयर को चेक करता है कि कितने ऐसे एलिमेंट हैं एटमॉस्फेयर में जो climate change पे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। Hawaii on the side of Mauna Loa पर है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट एक्टिव वोल्केनो, वहाँ पर ये लोकेटेड है, वहीं से ही चेक करते हैं। क्योंकि इन्होंने क्रिएट करा था तो इसी इन्हीं के नाम पे रख दिया गया कीलिंग कर्व, ठीक है। Now move to the next topic that is bio cover. देखो रिसेंट स्टडी हुई और प्रपोजल आया कि एक सस्टेनेबल अप्रोच हम अपनाएंगे किस चीज़ के लिए, माइक्रोबियल मीथेन ऑक्सीडेशन सिस्टम के लिए, जिसको बायो कवर कहते हैं, ताकि हम फ्यूगेटिव मीथेन एमिशंस को भी डंप साइट से रोक पाए। अब बायो कवर्स क्या होता है, पोरस मटेरियल लेयर होती है जो डायरेक्टली हम ना लैंडफिल के टॉप पे लगा देते हैं ऑक्सीडाइज करने के लिए लेयर ऑफ मैच्योर कंपोस्ट को। ये एक ऑप्टिमल कंडीशन है मेथनो ट्रॉफिक मेथेन यूटिलाइजिंग बैक्टीरिया की, और ये बायोफिल्टर्स की तरह काम करते हैं। इसका यूज़ कहाँ कहाँ बायो कवर का होता है, ये रोड की कंस्ट्रक्शन में, लैंड को वापस से रिक्लेम करना हो वहाँ पर भी। लेकिन इसके साथ दिक्कतें पता है क्या है, अगर ये देखो ये बहुत ओल्ड और डीप डंप साइट में पाया जाता है, ये बहुत ही कंटा, बहुत ही सड़ा हुआ गला हुआ मिलेगा आपको ये। इसमें इतने सारे हैवी मेटल्स और माइक्रोप्लास्टिक मिलेंगे, इसको आप कैसे फिल आउट करोगे वो आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि इतनी सारी मैथ यहाँ पर बैक्टीरिया ने एक्टिविटीज़ कर दी होती हैं कि ये कंट्रोल मीथेन इमिशन को तो करता है, अगर आप मीथेन को कन्वर्ट कर दो टू सी ओ टू तो काम तो करेगा, लेकिन इसका ये कंसर्न बड़ा गंदा है। It's very old, very you will get this, get it into the very found deep dump site पे जाके कहीं मिलेगा। तो ये इसका एक बड़ा नुकसान है, बाकी तो आप इससे अपने रोड्स वगैरह बना ही सकते हो। अच्छा, वर्ल्ड बैंक की एक रिलीज रिपोर्ट आई, जहाँ रिपोर्ट आए वहीं पे लिखना शुरू कर दिया करो। क्या रिपोर्ट आई, टाइटल था वाटर फॉर शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी। अब शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी क्या होती है, रिपोर्ट रिलीज करी गई at the tenth water world water forum में, बाली इंडोनेशिया में हुआ है। वर्ल्ड बैंक कहता है शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी का मतलब है प्रॉस्पेरिटी को बूस्ट करना कहाँ पर, पुअरेस्ट के पास, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा इक्विटेबल सोसाइटी की तरफ आ पाएँ। तो इंटरकनेक्टेड देखो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं, प्रॉस्पेरिटी का मतलब यहाँ है हेल्थ एजुकेशन से, यानी कि human capital, job income, peace and social cohesion, social capital, environment that is natural capital. ये सारे ही इंटरकनेक्टेड आपके क्या होते हैं, प्रॉस्पेरिटी होती है। लेकिन क्या होता है, population growth, urbanisation, climate change, ये सारा ग्लोबल वाटर एक्सेस को डिस्पैरिटी में ले ही आती हैं। कह रहा 2022 में 197 लोग ऐसे थे जिनको बेचारों को सेफ ड्रिंकिंग वाटर नहीं मिला। 211 मिलियन ऐसे थे जिनको बेसिक सैनिटेशन की फैसिलिटी नहीं है। 450 मिलियन ग्लोबली ऐसे लोग हैं जो हाई पॉवर्टी में रह रहे हैं, लो वाटर एक्सेस हॉटस्पॉट में रह रहे हैं। कह रहा लो इनकम कंट्री की बात सुन के दंग रह जाओगे। कह रहा water services available less than half of the schools, inadequate unsafe water है, अर्ली चाइल्डहुड को कितना इम्पैक्ट करता है ये। तो climate change से क्या हो रहा है, एक्सट्रीम वेदर इवेंट क्रिएट हो रहे हैं, फ्लड है, ड्रॉट है, फर्दर डिस्टर्ब कर रहा है ये बच्चों की लर्निंग को, leading to school drop out, damage कर रहा है क्रॉप्स को, कॉन्फ्लिक्ट्स को। तो यहाँ पे रिकमेंडेशन दी गई कि इंक्लूसिव वाटर सिक्योरिटी होना बेहद ज़रूरी है ताकि रिजिलियंस इंप्रूव हो पाए to extreme hydroclimatic risk. Water resource development improve करने के लिए, सेफली मैनेज करने के लिए पानी का सप्लाई और सैनिटेशन। वर्ल्ड वाटर फोरम हर तीन साल में किया जाता है, इसको वर्ल्ड वाटर काउंसिल और होस्ट कंट्री करती है। इसका काम क्या है, आपको समझाना कि भैया पॉलिटिकल एजेंडा होना चाहिए कि पानी की इंपॉर्टेंस को समझें हम, समझ रहे हो। इंटरनेशनल वाटर इशू एक बहुत बड़ा चैलेंज है।
Now move to the next topic, that is India became third largest solar power generator. India क्या होने वाला है? ऐसा तीसरी कंट्री इंडिया होने वाली है जो कि सोलर पावर जनरेटर है। ये कैसे पता चला? इसके लिए भी एक रिपोर्ट आई। रिपोर्ट का क्या नाम था? ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी रिव्यू रिपोर्ट, जो कि ग्लोबल एनर्जी थिंक टैंक वालों ने रिलीज करी। अब ये रिपोर्ट क्या बताती है कि renewable provided 30% of global electricity for the first time. और सोलर ऐसा पहला मेन सप्लायर है इलेक्ट्रिसिटी ग्रोथ 2023 में। इंडिया कहता है वर्ल्ड का फोर्थ लार्जेस्ट सर्ज है सोलर एनर्जी यहाँ पे जनरेट करा। इवन चाइना को भी हमने पिछाड़ा, यूएस ब्राजील को भी हमने पिछाड़ा। वर्ल्ड फोर्थ लार्जेस्ट हमारा सर्ज है सोलर जनरेशन में, बिहाइंड चाइना, सॉरी हमने अभी चाइना यूएस ब्राजील के बाद है। इंडिया ने जापान को ओवरटुक करा, third largest solar power generator हम बन गए, प्रोवाइडिंग 5.9% ग्लोबल ग्रोथ हमने सोलर में दी है। और हम India produce second highest amount of electricity from coal, ये भी एक बात है, हम कोल से भी हमने कम नहीं यूज़ करा। इंडिया का जो per capita emission from the power sector है फोर्थ लार्जेस्ट इन जी ट्वेंटी, ठीक है, तो ये तो हमने करा ही है। हमारे पावर सेक्टर में चैलेंजेस क्या क्या है? देखो ड्रॉट कंडीशंस मानो ना मानो, ग्लोबली आप मानो ना मानो, बहुत ज़्यादा इसकी वजह से हाइड्रो जनरेशन हम करते हैं। अब India electricity generation more carbon intensive है than global average. India second highest increase है कोल ग्लोब। हम ऐसा नहीं है चाइना के बाद हम ही हैं जो कोल जनरेशन करते हैं। डिस्पाइट प्रोग्रेस हमारी, चाहे विंड में प्रोग्रेस हुई हो, विंड एनर्जी में प्रोग्रेस हुई हो, सोलर एनर्जी में प्रोग्रेस हुई हो, दूसरे लो कार्बन प्रोसेस में, फिर भी हम ग्रोइंग इलेक्ट्रिसिटी डिमांड को फुलफिल अभी भी नहीं कर पाए हैं। तो इंडिया का क्या टारगेट है ताकि हम डीकार्बनाइज कर पाए जनरेशन को? The very first target is to reduce carbon intensity of the nation's economy. 50% हम चाहते हैं क्यूमुलेटिव इलेक्ट्रिक पावर को इंस्टॉल कराना, ये हमारा इच्छा भी है और हमें करना है। फिर हम 2070 तक तो वैसे ही कसम खा कर आए कि हमें नेट जीरो कार्बन एमिशन करना है, तो रट लो बिल्कुल स्टेटमेंट ये वाली। फिर 500 गीगावाट तो हमारा रिन्यूएबल एनर्जी हम कह रहे हैं कि 2030 तक तो हम 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी को इंस्टॉल कर देंगे, ये भी रट लो, very important for you guys. फिर अब नेक्स्ट आता है टॉपिक कि स्पेन आपका नाइन्टी नाइन्थ मेंबर बन चुका है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का। स्पेन कौन क्या कितने बन चुका है? नाइन्टी नाइन्थ मेंबर बन चुका है, निन्यानवे मेंबर बन चुका है। ऑब्जेक्टिव क्या था इंटरनेशनल सोलर अलायंस को बनाने का? देखो इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एक्शन ओरिएंटेड है, मेंबर ड्राइवन है, कोलैबोरेटिव प्लेटफॉर्म पे काम करती है। जॉइंटली लॉन्च हुआ by India and France in 2015 on the sidelines of COP 21। Officially ये 2017 में आया था, फिर विद द अमेंडमेंट इसको चेंज करा गया। तो guided by the towards thousand strategies पे काम करता है। तो मोबिलाइज ने क्या करा, 1 बिलियन यूएस डॉलर्स इन्वेस्टमेंट इसने सोलर एनर्जी सोल्यूशन पे करी बाय 2030। अब यहाँ पर ये क्या कह रहा है कि इसने एनर्जी एक्सेस को डिलीवर करा तो 1000 मिलियन पीपल, इंस्टॉल करा 1000 गीगावाट सोलर एनर्जी को। फिर उसके बाद ये कह रहा है ऑब्जर्वर स्टेटस जो इसका था 2021 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने ऑब्जर्वर स्टेटस दिया आईएसए को। हेडक्वार्टर्स आपको पता है इंडिया में गुरुग्राम में ही है। आईएसए को बनाने का मेन मकसद यही है कि लोग अपने एनर्जी ट्रांजिशन पे चले जाएं। अब क्योंकि सोलर टेक्नोलॉजी, सोलर ट्रांसफ़र ये सब करना अब ज़रूरत बन चुकी है। Global biofuel alliance, coalition for disaster, ये सारा काम हमारे लिए ज़रूरी है और इंडिया इसमें अपना सॉफ्ट पावर के रूप में काम भी कर सकता है। Initiative taken by International Solar Alliance, इस पहले हमने क्या काम किया, one sun one world one grid बनाया हमने, डिफरेंट रीजनल ग्रिड बनाई हमने ताकि हम रिन्यूएबल एनर्जी पर ट्रांसफ़र धीरे धीरे होते चले जाएँ। फिर हमने ग्लोबल सोलर फैसिलिटी बनाई, फिर हमने एक स्टार सी बनाया, सोलर टेक्नोलॉजी एप्लीकेशन रिसोर्स बनाया। ऐसे प्रोजेक्ट्स पर हम काम कर रहे हैं ताकि हमारा जो पूरा ध्यान है ना एनर्जी ट्रांसमिशन की ओर है। कोल एनर्जी से अब हमें मूव करते करते, फॉसिल फ्यूल से मूव करते करते अब हमें रिन्यूएबल एनर्जीज की तरफ बढ़ना है। Next is global land outlook report on rangeland and pastoralist. देखो ग्लोबल लैंड जो है आउटलुक हमारा थीमेटिक रिपोर्ट जो है range land and pastoralist release करी गई और जो ये रिपोर्ट है ये कौन रिलीज करता है, by UN convention to combat desertification. इसका सारा फोकस होता है रिलेशनशिप बिटवीन रेंज लैंड और कम्युनिटीज़ के बारे में बताना, स्पेशली जितने भी पेस्टोरलिस्ट वगैरह होते हैं। अच्छा, इसके बाद देखो रेंज लैंड है क्या। रेंज लैंड एक नेचुरल सेमी नेचुरल इकोसिस्टम है, grazed by livestock, they comprise mosaic of ecosystem. इसमें grass land, savanna, shrub land, dry land, ये सारा इसमें कवर करता है। की हाईलाइट देखोगे तो रेंज लैंड ना 54% टेरेस्ट्रियल सरफेस को कवर करता है, 78% ड्राई लैंड को कवर करता है। 50% रेंज लैंड जो है वो डिग्रेड होता जा रहा है, मतलब ये समझ लो इसमें सॉइल फर्टिलिटी खत्म होती जा रही है, न्यूट्रिएंट खत्म होते जा रहे हैं, बहुत इरोडेड है, ठीक है। अब इसमें जो ड्राइवर्स हैं डिग्रेड करने के कारण क्या है, मेरा कारण ये है पॉपुलेशन की ग्रोथ बढ़ गई है, अर्बन एक्सपेंशन बहुत हो गया है, राइडिंग बहुत ज़्यादा, फूड ये सब फाइबर फ्यूल डिमांड इतनी बढ़ती जा रही है, ओवर एक्सप्लॉयटेशन की वजह से ऐसा हो रहा है। अब रेंज लैंड स्टेटस इंडिया में अगर बात करते हो तो one to one million hectare का खराब है रेंज लैंड है हमारे, अंडर यूटिलाइज भी 100 मिलियन है, रेंज लैंड वन, 121 है। पेस्टोरलिस्ट बेचारे मार्जिनलाइज होते जा रहे हैं हमारे, इनसिक्योर टेन्योर है, उनकी लाइफ में क्या होता है कैसे वो करेंगे उनका कुछ नहीं पता। बहुत सारे स्टेट्स ने पेस्टोरलिस्ट को बैन कर दिया from forest and protected area, बता रहे कहाँ जाएंगे क्या होगा इनका। फिर mining and energy projects also prevent access mining, और वैसे नहीं करने देते। तो सिग्निफिकेंस देखो रेंज लैंड्स को ध्यान से चलाने का क्या ज़रूरत है। देखो रेंज लैंड प्रोटेक्ट करना इंपॉर्टेंट इसलिए है ताकि ना हमारा लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी अचीव हो पाए, हम लाइव स्टॉक्स को अच्छा जी उनकी लाइफ अच्छी कर पाए, फूड प्रोडक्शन हमारा भैया 16% ग्लोबली वहीं से आता है। फिर ग्लोबल आप बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट से 1/3 रिप्रेजेंट आपका रेंज लैंड ही कर रहे हैं। फिर इकोसिस्टम सर्विसेज आप देखते हो, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन वो करेगा, रिक्रिएशन वही करेगा, इको टूरिज्म वही करेगा, तो कितना इंपॉर्टेंट नहीं हो जाता आपके लिए। इसीलिए रिकमेंडेशन दी जा रही है कि आप क्या करो, इंटीग्रेटेड climate change मिटिगेशन पे काम करो, आप रेंज लैंड कन्वर्जन पे काम, रिड्यूस जो हो रहा है, रिड्यूस रेंज लैंड कन्वर्जन पे काम करो, आप अडॉप्ट करो, सपोर्ट करो पेस्टोरिज्म बेस्ड स्ट्रेटजीज को ताकि उनकी लाइफ भी हेल ना हो जाए। नाउ द नेक्स्ट रिपोर्ट, देखो फिर एक रिपोर्ट आई है, देखो कितना इंपॉर्टेंट होता है environment के shorts are very very important.
तो world wild life crime report के बारे में है, 2024 की ये रिपोर्ट है। रिपोर्ट को निकालता कौन है? United Nations Office on Drugs and Crime निकालता है। की फाइंडिंग्स क्या थी? 2015-21 में rhinoceros, cedars most impacted animals थे, प्लांट स्पीशीज थे। लार्ज नंबर ऑफ सीजर्स हैं, कोरल्स हैं, क्रोकोडिलियंस हैं, एलिफेंट्स हैं, ये बेचारे बड़े फंसे हुए हैं। बहुत ग्रेजुअल इंक्रीज है एनिमल स्पीशीज़ का, डिक्लाइन हुआ, फिर शार्प इंक्रीज हुए प्लांट स्पीशीज़ का। अब वाइल्ड लाइफ क्राइम बेसिकली क्या होता है? देखो, लेना, पजेस करना, ट्रेडिंग करना, कंजम्पशन करना, समझ रहे हो, एंड एनिमल्स को ऑफ their derivative and contravention. अब कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो ड्राइव करते हैं वाइल्ड लाइफ क्राइम को? सबसे बड़ी चीज़ demand for medicine. Wild life crime क्यों होते हैं? मेडिसिन, पेट और बुश मीट के चक्कर में, ऑर्नामेंटल प्लांट्स के चक्कर में। इससे प्रॉफिट बहुत होता है इलीगल ट्रेडिंग करने का, और इससे करप्शन से देखो अंडरमाइन गवर्नमेंट रिस्ट्रिक्शन से तो इन्होंने धज्जियाँ उड़ाई हुई हैं, ये लोग करते हैं इसमें इतनी सारी इलीगल जो ट्रेडिंग करते हैं। अब वाइल्ड लाइफ क्राइम करने से आपने सबसे पहले गंदा काम क्या किया? environment को ख़राब किया, आपने ओवर एक्सप्लॉयटेशन करी, आपने पॉपुलेशन वाइल्ड लाइफ स्पीशीज़ के रिड्यूस करा, आपने इन्वेजिव एलियन स्पीशीज़ इतनी इंक्रीज हो गई थी, आपने उस पर ध्यान ही नहीं दिया। फिर इकोनॉमिकल है, लाइक मनी लॉन्ड्रिंग है, illegal cross border financial flows हैं, आपका रिस्क डिजीज ट्रांसमिशन की बढ़ती चली गई, सर्विसेज का डिग्रेडेशन हुआ, फूड, एनर्जी, मेडिसिन आपने ख़त्म कर दिया। तो गवर्नेंस हार्म भी देखो होता ही है ना, गवर्नमेंट के रेवेन्यू को आप लॉस कर रहे हो, इन्फोर्समेंट कॉस्ट को आप उसकी लॉस करा रहे हो, आप गवर्नमेंट के रोल को ही अंडरमाइन कर दे रहे हो कि गवर्नमेंट की तो भाड़ में जाए, इस तरह की आपकी स्टेटमेंट है ना अगर आप ये सब कर रहे हो तो। तो ये कह रहा है कि ऐसा क्या करें कि वाइल्ड लाइफ क्राइम जो है वो कॉम्बेट हो पाए। तो उसके लिए ग्लोबल स्टेप लिया गया है कि हम यूएनओडीसी ग्लोबल प्रोग्राम चलाएंगे ताकि wild life and forest crime combat हो पाए। ऐसे वाइल्ड लाइफ क्राइम इनिशिएटिव हमारा चला रखा है हमने ग्लोबली। इंडिया ने भी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट बनाया है 1972 का, हमारा क्राइम ब्यूरो भी है इसके लिए जो काम करता है। अच्छा, नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है सी एनिमोन। साइंटिस्ट ने देखा कि मास सी एनिमोन ब्लीच हो चुका है अगाती आइलैंड लक्षद्वीप में। क्या होती हैं? ओशन ड्वेलिंग मेंबर है, फाइलम निड्रिया से निकल कर आई हैं, प्रीडेटरी एनिमल है और ज़्यादातर कोस्टल ट्रॉपिकल पानी में रहती है। जैसे कोरल्स होते हैं ना, सी एनिमल्स भी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप ग्रीन एल्गे के साथ ही रखते हैं। सी सरफेस टेम्परेचर इनका इतना राइज हो गया है कि बेचारों का रिलेशनशिप ख़राब हो जाता है, डिसरप्ट हो जाता है। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है इनका क्लाउन फिश के साथ भी, तो वो भी स्टिंगिंग टेंटिकल्स फॉर्म में रहती हैं, उनका खाना है, animals get food from clown fish meal से, तो जब मिलेगा ही नहीं तो फिर वो बेचारे ख़राब हो जाएंगे। तो इतना ज़्यादा इनका बुरा हाल है। देखो ये देखने में इतने सुंदर लगते हैं ये सी एनिमोन, ऐसे ऐसे होते हैं। Next topic is base flow. तो रीसेंट स्टडी ने हाईलाइट करा कि base flow have a strong triggering effect on river floods.
कह रहा बेस फ्लो इतना गंदा होता है। छः की छः रिवर बताई, नर्मदा, तापी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। कह रहा इन सब पे ना रेनफॉल अगर सॉइल मॉइस्चर पर इतना कंपैरिजन अगर आप करते हो ना तो बहुत इफेक्ट पड़ा है। कह रहा कैसे? कह रहा बेस फ्लो स्ट्रीम फ्लो है, कैसे आता है? कह रहा प्रेसिपिटेशन जब आती है ना तो वो सॉइल को पूरा इन्फिल्ट्रेट कर देती है और अल्टीमेटली क्या होता है, सॉइल है ना eventually move through soil and stream, soil के तरह जाते जाते स्ट्रीम चैनल में घुस जाता है, वो ग्राउंड वाटर में भी चला जाएगा, ड्राई वेदर फ्लो में भी चला जाएगा। इसकी वजह से क्या होता है, रिवर्स का रेनफॉल और सॉइल मॉइस्चर पर कहीं ना कहीं असर पड़ रहा है बेस फ्लो से। Next topic is about blue hole पे चलते हैं। रिसर्च में पाया गया है कि डीपेस्ट जो आपका वर्ल्ड में एविडेंस पाया गया है तामजाल होल ब्लू होल, ये आपका है कहाँ, मैक्सिको के चेटुमल बे में है, यूकाटन पेनिनसुला है ना उसके ईस्टर्न साइड पर है। ब्लू होल होता क्या है, देखो जब सी फ्लोर के नीचे जाके देखते हैं ना, जहाँ कोस्टल एरिया है, जहाँ बेडरॉक वहाँ पे इरोजन का प्रोन एरियाज होते हैं, वहाँ पे पानी जब भरने लग जाए, और ये होते कैसे हैं, ओशन वाटर में जब बहुत क्रैक वगैरह आ जाए, मिनरल डिजॉल्व होने लग जाए, सिंक होल होने लग जाए, ओवर टाइम ये बहुत बड़े होते जाते हैं, बड़े होते जाते हैं, तो कुछ ऐसे नज़र आने लग जाते हैं इस तरह के। कह रहा देखो ये पहला केस नहीं है, dragon hole South China Sea में भी हो रखा है, green great blue hole near Belize भी हो रखा है, इजिप्ट के पास में भी। ये ऐसा सा होने लग जाता है सी के पास। Next topic is about Catatumbo lightning. ये कहाँ हुआ, नेचुरल फिनोमेना है। काटाटुम्बो रिवर आपका नियर जो मैराकुबो है ना उसके पास ही है ये। यहाँ इतनी लाइटनिंग स्ट्राइक्स हुई, 300 डेज अ ईयर कॉन्टिन्यूसली चली, बताओ। The area is called lightning capital of the world बोला जाता है इसको, काटाटुम्बो लाइटनिंग जो कहते हो। अब क्यों क्यों होती है इतनी ज़ोर ज़ोर से लाइटनिंग क्यों होती है? देखो क्या होता है, जो कूल एयर है ना वो कन्वर्ट होती है एंडस से एंड मॉइस्ट पकड़ती है हवा फ्रॉम कैरिबियन से। इससे एक ना कांस्टेंट साइकिल बन जाती है कन्वेक्शन की, समझ रहे हो। एक तो ये कारण है हाई फ्रिक्वेंसी ऑफ लाइटनिंग। फिर एक दूसरा कारण क्या होता है, जब हवा बड़ी गर्म हो, फिर वो गर्म होते होते कूल हो रही है, फिर उसके बाद वो कंडेंस होती चली गई, पानी टपकने टपकने सा लगा, फिर ना क्या हुआ, क्लाउड्स में ना क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स बनने लग गए, जो ऐसे क्लाउड्स हैं जो अल्टीमेटली बहुत काले बादल समझ लो, घने काले बादल। इससे एक environment क्रिएट होता है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी का। क्या ना लेक मैराकोबो जो venezuela में है, लार्जेस्ट लेक है लैटिन अमेरिका। तो ये जो छोटे छोटे फैक्ट्स है ना, इसको चबा जाओ कि लेक मैराकोबो पेपर में आ जाए कहीं पर, तो ध्यान रखना venezuela में है ये। तो ऐसे होती है लाइटनिंग आपकी। Now move to the next topic, that is Batagay crater के बारे में। बाटागे क्या है? बाटागे का वाटर क्रेटर से निकल कर आया है, गेटवे टू अंडरवर्ल्ड है, डोरवे टू हेल है, वर्ल्ड्स का बिगेस्ट पर्माफ्रॉस्ट क्रेटर है ये। न्यूली कैप्चर्ड एरियल फुटेज में निकल कर आया कि फ्रोजन ग्राउंड मेल्ट है, तो ग्रोइंग हर साल बेचारा यहाँ पर ऐसा क्या हो रहा है, रिवील किया गया कि यहाँ की जो बर्फ़ है पिघलती जा रही है। साइबेरिया रशिया में लोकेटेड है, इतना डिप्रेशन यहाँ पर आता जा रहा है कि पर्माफ्रॉस्ट थो बहुत ज़्यादा फॉर्म हो रहे हैं, क्योंकि डिफॉरेस्टेशन भी ख़राब हो रहा है, climate change हो रहा है, तो यहाँ पर हालात बड़े ख़राब हैं।
फिर इतना ही आज हमें करना था guys. Thank you so much for listening. हम कल सोसाइटी वाला पोर्शन करेंगे, साइंस एंड टेक भी लेकर आएंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much for listening. Do like, share and subscribe to PM Paathshaala. Have a nice day to all.